तो क्या हाल चाल है आप लोगों के? और कई लोगों के ये डिमांड आ रही थी कि भाई Digital Marketing को बिल्कुल ही मार्केट में ऐसा हवा बना दिया है कि भाई बहुत ही बड़ी चीज़ है। तो भाई Digital Marketing इतनी भी बड़ी चीज़ नहीं है जिसे आप सीख ना सकें। और कई लोगों की ये भी शिकायत आ रही थी कि भाई क्या English के साथ ही Digital Marketing सीखा जा सकता है या फिर एक अच्छा पैसा कमाया जा सकता है? तो भाई इन्हीं सब सवालों के साथ मैं आ चुका हूं आपके बीच और आज हम फिर से बात करने वाले हैं Digital Marketing के बारे में। देखिए, मैं Digital Marketing से रिलेटेड वीडियोस मैं लेके आता रहता हूं, इसके साथ साथ वेबसाइट, जॉब और भी कई सारे तरह के वीडियोस मैं लेके आता हूं अपने इस चैनल पर, हैशटैग Window पे। तो अगर आप नए हैं इस चैनल पर तो नए, आ, मैं आपको ये बात सजेस्ट करूंगा कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए, मैं इस तरह के वीडियो लेके आता रहता हूँ, ज़्यादा वीडियो लम-, मेरे लंबे नहीं होते हैं, सिंपल और टू दी पॉइंट मैं बात करता हूँ। कई लोग मुझसे ये पूछ रहे थे कि Digital Marketing के लिए English बहुत ज़रूरी है क्या, और मैंने इस पर ऑलरेडी वीडियो बनाया है, आप लोगों ने देखा भी होगा। अगर आप नहीं, आपने नहीं देखा तो मैं सजेस्ट करूंगा वो वीडियो भी जाके आप ज़रूर देख लीजिए। देखिए, मैं अपना एक ना लाइव एग्जांपल दूंगा कि क्या Digital Marketing के लिए English बहुत ही अच्छी होनी चाहिए। तो मेरा एक फ्रेंड है जिसका नाम है विवेक, और Digital Marketing में उ-, उसे लगभग लगभग 12 साल का एक्सपीरियंस है और उसकी English मतलब ऐसे मैं बोलूँगा सुभान अल्लाह तो नहीं है, बहुत ही बढ़िया नहीं है, बस नॉर्मल English है जिससे कि वो, आ, अपना बात जो है वो कम्युनिकेट कर दे सामने वाले को, और थोड़ा बहुत जो कि राइटिंग स्किल्स होती हैं वो अपना उसका ठीक है। तो इसके अलावा और कोई, अ, उसकी English बहुत ही ज़्यादा मतलब कि फ्लुएंट English एकदम जिसे कि बोलते हैं लाजवाब English, जिसे आप बोले तो सामने वाले बिल्कुल एकदम फ्लैट हो जाए, वैसी English उसकी भी नहीं है और वैसी English मेरी भी नहीं है कि मैं बहुत ही ज़्यादा फ्लुएंट English बोलता हूँ। बस मैं इतना जानता हूँ कि मैं अपनी जो बात है बहुत ही अच्छे तरीके से सामने वाले को कम्युनिकेट कर सकता हूँ English में। इसके साथ साथ जो सामने से जो मुझे मेल आता है उस मेल को पढ़ने के बाद उस मेल का एक सही जवाब मैं सामने वाले तक पहुंचा सकता हूं। इसके अलावा अगर मैं बोलूं तो जित जो रेगुलर अपडेट्स आते हैं या फिर जो न्यूज़पेपर होते हैं या फिर कोई आर्टिकल्स आ गया, उसको पढ़, पढ़ लेता हूं, उसको समझ लेता हूं। तो ओवरऑल आपको समझ में आया होगा कि English कितनी ज़रूरी है। मतलब उतनी भी ज़्यादा ज़रूरी नहीं है कि आपको बहुत ही दिग्गज होना है English में। नॉर्मल English अगर आपको आती है और जिसे आप समझ सकें और लिख सकें तो उ-, उतनी English काफ़ी है Digital Marketing के लिए और एक अच्छे ग्रोथ के लिए Digital Marketing में। नहीं, नॉर्मल से अब तो बहुत ही ज़्यादा आसान हो गया है चैट जीपीटी के आने के बाद। आप आराम से Digital Marketing से के, अ, चीज़ें जो है ना, आप डिजिटल चैट जीपीटी से लिखवा सकते हैं। इसके साथ साथ आप आराम से अपनी जो जो डे टू डे जो मेल्स आते हैं, उस मेल का जो रिप्लाई है वो भी आप चैट जीपीटी से लिखवा सकते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि कोई ऐसे कोई बहुत बड़ा तुरम खां वाली चीज़ नहीं है। और कई सारे मेरे फ्रेंड ऐसे भी हैं जो जिनकी English बिल्कुल भी नहीं है, बट लेकिन फिर भी वो एक अच्छा पैकेज अर्न कर रहे हैं, लाख डेढ़ लाख रुपए महीना कमा रहे हैं विदाउट बहुत अच्छी कम्युनिकेशन के अलावा। अब ये मैं आपको इसलिए बोल रहा हूँ कि आप ना ऐसे डिमोटिवेट मत होइए कि आप बिल्कुल ही एकदम ऐसे हो जाइए कि भाई अब तो बिना English के तो काम चल नहीं सकता है। कई सारे लोग बोलेंगे कि नहीं, Digital Marketing में अच्छी English होनी ज़रूरी है। देखिए, मैं उन वीडियोस के बारे में नहीं बोलूँगा कि इसमें जो लोगों ने कहा है कि बहुत ही अच्छी English है। अगर आप अगर मैं बोलूँ कि आप आ, समझ लीजिए कि फॉरेन क्लाइंट से डील करते हैं, आपके जो क्लाइंट्स हैं वो आपके फॉरेन फॉरेन के हैं, आप टीम लीडर हो, आप मैनेजर पोस्ट पर हो, आप टीम एक बहुत बड़ी टीम है जिसको हैंडल कर रहे हो और उस उसमें डिफरेंट तरह के प्रोजेक्ट्स आते हैं जो यूके, you USA या फिर दुबई से आपके प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं और वैसे प्रोजेक्ट्स आप हैंडल करते हो और तब आपको क्लाइंट कम्युनिकेशन में आप रहते हो, तब आपको Digital Marketing का नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। English में English का अच्छा नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। बट कोशिश कीजिए कि आप जब Digital Marketing कर रहे हो तो आप थोड़ा बहुत English पर भी अपना काम करना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि आने वाले टाइम में पाँच से आठ दस सालों में आप टीम लीडर होंगे, आप मैनेजर होंगे किसी कंपनी में, और उस समय थोड़ी बहुत English की अच्छी रिक्वायरमेंट होनी ज़रूरी है। अगर चाहते हो आप, आप आपकी सैलरी ग्रो करे तो कोशिश कीजिए कि English पे थोड़ा बहुत कमांड ज़रूर कर लीजिए, जिससे कि आपको आने वाले टाइम में एक अच्छा पैकेज मिल सके। बाकी अपना करियर तो आप स्टार्ट कर ही सकते हैं, तो विदाउट एनी हेजिटेशन आप Digital Marketing ज्वाइन कर लीजिए। बाकी वीडियो पसंद आया है, यहाँ तक देखा है तो वो लाइक करना बनता है, लाइक कीजिए, फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा और मुझे Instagram पे फॉलो कीजिएगा। फिर मिलते हैं बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, नमस्कार।